हाल ही में अनन्या पांडे ने अपनी नानी का जन्मदिन बड़े ही धूमधाम के साथ मनाया और अपनी नानी को जन्मदिन की बधाई देने के लिए अनन्या पांडे ने एक अनदेखी तस्वीर को अपने इंस्टाग्राम पर शेयर किया, लेकिन इस तस्वीर के सामने आते ही अब एक्ट्रेस को जमकर ट्रोल किया जा रहा है। ऐसे में चलिए आज की वीडियो में जानते हैं कि आखिर इसके पीछे की वजह क्या है। नमस्कार, मैं हूं आप सभी के साथ कृतिका और आप देख रहे हैं Boldsky. चाहे बॉलीवुड सेलेब्स हो या आम जनता, हर किसी को अपनी नानी दादी से बहुत प्यार रहता है। ऐसे में अनन्या पांडे की नानी का जन्मदिन हाल ही में बीता। इस उपलक्ष्य में एक्ट्रेस ने अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी पर अपनी नानी की एक अनदेखी तस्वीर को अपने फैंस के साथ शेयर किया और अपनी नानी को जन्मदिन की बधाई दी। लेकिन इस तस्वीर में अनन्या पांडे की नानी हाथों में ड्रिंक का गिलास लिए हुए नजर आ रही हैं और साथ ही उनके पास लेटी हुई हैं अनन्या पांडे। लेकिन अब इसी तस्वीर को लेकर फैंस एक्ट्रेस को जमकर ट्रोल कर रहे हैं। आपको बता दें कि कुछ दिनों पहले ही दिलजीत दोसांझ के साथ भी ऐसा ही एक किस्सा जो है वो देखने को मिला था, जहां पर तेलंगाना सरकार ने उनके दारू शब्द जो कि गाने के लिरिक्स थे उनको यूज करने की मनाही दे दी थी और ऑन स्टेज परफॉर्म करने के दौरान दिलजीत दोसांझ ने अपने गाने के लिरिक्स में बदलाव किए थे। वहीं इन सभी बातों के इतर अब अनन्या पांडे का ऐसा पोस्ट लोगों को बिल्कुल भी रास नहीं आ रहा है। जहां पर लोग बॉलीवुड सेलेब्स को अपना आइडियल मानते हैं, वहां पर सेलेब्स द्वारा ड्रिंकिंग को प्रमोट करना किसी को भी पसंद नहीं आया। ऐसे में चलिए आज की वीडियो में मैं आपको ये भी बता देती हूँ कि जिस तस्वीर की हम बात कर रहे हैं उसमें अनन्या पांडे की जो नानी है वो तकरीबन 50 साल से ज़्यादा की उम्र की नज़र आ रही हैं। ऐसे में अगर वृद्ध व्यक्तियों द्वारा या सीनियर सिटीजन्स द्वारा ड्रिंक का सेवन किया जाता है तो वो उनकी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक साबित हो सकता है। ड्रिंक करना किसी भी लिहाज से आपकी सेहत के लिए बेनिफिशियल नहीं है, लेकिन अगर खासकर आप ज़्यादा उम्र होने के दौरान ड्रिंक का सेवन करते हैं तो ये आपकी स्लीपिंग साइकिल को न सिर्फ डिस्टर्ब करता है बल्कि आपको कई सारी मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स का सामना भी आपको करवा सकता है। फिलहाल आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। और भी ऐसी स्टोरीज को देखने के लिए आप जुड़े रहिए हमारे साथ। तब तक के लिए नमस्कार।